नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज की इस वीडियो रिपोर्ट में। और आज जो है दो तीन बड़ी खबरों पर जो है बात करेंगे। सबसे पहली खबर जो आप यहाँ पर देख रहे हैं 2022 से 25 सेशन के जो भी छात्र एवं छात्राएँ हैं, जो भी अभी बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर में नामांकन ले रहे हैं किसी भी कॉलेज में, उनके लिए एक बड़ी अपडेट है। जो भी स्टूडेंट एडिट करना चाहते हैं उनका एडिट का ऑप्शन खुला हुआ है। रविवार देर शाम तक जो एडिट का ऑप्शन खुला रहेगा, आप सभी जो अपना फॉर्म एडिट कर सकते हैं। साथ ही साथ पीजी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं 2018 से 21 सेशन या उससे पहले सेशन के जितने भी छात्र छात्राएँ हैं, अगर अपना जो है पीजी का फॉर्म एडिट करना चाहते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म एडिट करना चाहते हैं तो उसे एडिट कर सकते हैं। सब्जेक्ट या फिर आप जो है अपना डेट ऑफ बर्थ या जो भी चीज़ें चेंज करना चाहते हैं, सिर्फ जेंडर आपका चेंज नहीं होगा। और जो भी स्नातक के छात्र छात्राएँ हैं जिनको एडिट करने का ऑप्शन मिला है, वो लोग ये चीज़ बताएँ कि आप लोगों को जेंडर चेंज करने का मौका दिया जा रहा है कि नहीं, क्योंकि अभी तक के कोई एक भी एप्लीकेशन नंबर नहीं आया मेरे पास जिससे कि मैं चेक करके आप सभी को बता पाऊँ। क्योंकि U M I S coordinator की तरफ से जैसा कि बताया गया है कि स्टूडेंट जो है अपना जेंडर को भी चेंज कर सकते हैं, और ये चीज़ें चेंज हो पा रही है कि नहीं हो पा रही है ये ज़रूर बताइएगा। और जो भी स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि I am not eligible क्यों बता रहा है, तो आपका पहली मेधा सूची में हो सकता है नाम आया होगा, आपने एडमिशन नहीं लिया, दैट्स वाई जो है आपको एडिट करने का ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है। तो आप लोग एक बार बताइए कि आप लोगों का पहले मेधा सूची में नाम आया था कि नहीं आया था। और जो स्टूडेंट एडमिशन ले चुके हैं उनका ऑब्वियसली बात है एडिट अब नहीं होने वाला है, आप कॉलेज चेंज नहीं कर सकते हैं। अब जैसा कि आज का आप ये रिपोर्ट देख रहे हैं, स्नातक नामांकन दूसरी मेधा सूची से पहले जो है आवेदन की होगी जांच, यानी कि आप लोगों ने जो आवेदन किया है जिनका भी पहली मेधा सूची में नाम नहीं आया है उनका जो है अभी दूसरी मेधा सूची के लिए जो नाम जब जारी किया जाएगा उससे पहले आपका सारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया जाएगा, चेक किया जाएगा, उसके बाद ही जो है आपका दूसरी मेधा सूची में नाम आएगा। हालांकि जो तीसरी मेधा सूची भी जारी की जाएगी और अगर उसके बाद भी कोई त्रुटियाँ दिखती है तो शायद कहीं ऑप्शंस मिले एडिट की, लेकिन आप जो है आगे आने वाले समय का वेट नहीं करें, एक बार अपना एप्लीकेशन चेक कर ले, कुछ भी त्रुटि नज़र आती है तो रविवार देर शाम तक जो है आप अपना फॉर्म एडिट कर सकते हैं, उसके बाद जो आप फॉर्म एडिट नहीं कर सकते हैं। तो ये जो आप आज की रिपोर्ट देख रहे हैं, जैसा कि U M I S coordinator professor T K D ने बताया कि हम लोग जो है हमेशा पूरी सावधानी से जो है मेधा सूची निकालते हैं, पहली बार भी पूरी सजगता से जो है बरती गई है, सजगता बरती गई है और वो पहला जो है मेरिट लिस्ट निकाला गया है। तो ये सारी बातें जो है, अब बात करते हैं 2021 से 24 सेशन के जो भी ऐसे छात्र एवं छात्राएं हैं जिनकी परीक्षा होने वाली है, अभी होगी कि नहीं होगी ये भी कंफर्म नहीं है। जैसा कि बताया गया है कुछ समय पहले कि पार्ट वन का परीक्षा जो है जल्द ही लिया जाएगा, पहले तो फॉर्म भरवाया जाएगा इन लोगों का। तो आप लोग का जो 2021 से 24 का जो परीक्षा फॉर्म है वो इस माह के आखिरी हफ्ते से जो भरवाया जा सकता है। और आपको कुछ नहीं करना होगा, अपने कॉलेज जाना है, फॉर्म लेना है, फॉर्म को देखते हुए जो सारा डिटेल्स अगर सही है तो ठीक है, कुछ गलत होगा तो पेन से काट के करेक्शन करते हुए जो है फॉर्म फीस जमा करते हुए आपको जो अपने कॉलेज में फॉर्म को जमा कर देना रहेगा। इसके बाद की जो प्रोसेस है कि आपका एडमिट कार्ड बन के आएगा, परीक्षा कार्यक्रम जारी होगा। तो अगले महीने से आप देख रहे हैं आपकी दुर्गा पूजा जो शुरू होने वाली है, तो आपको आगे आने वाले समय में कहीं भी डेट्स ऐसा नहीं दिख रहा है जबकि होलीडे नहीं है। तो आगे आने वाले टाइम में होलीडेज़ भी पड़ रही हैं और साथ ही साथ एग्जामिनेशन की भी बात कही गई, तो दुर्गा पूजा के बाद कहीं एग्जामिनेशन शुरू हो जाए और पिछले साल भी ऐसा हुआ था कि छठ पूजा से पहले भी कुछ एग्जामिनेशन चल रही थी, अब बीच में लंबा गैप दिया गया था एग्जामिनेशन के लिए। तो ऐसा हो सकता है कि Part-1 का एग्जामिनेशन जो दुर्गा पूजा के बाद शुरू कराया जाए, उससे पहले जो परीक्षा फॉर्म जो आप लोग का भरवा लिया जाएगा। और जो भी 2020 से 23 सेशन के छात्र एवं छात्राएं हैं जिनका भी प्रमोटेड हो गया है Part-1 में, वो सभी जो है 2021 से 24 सेशन के साथ जो है फॉर्म भर के एग्जामिनेशन देंगे। आप लोग का पहले से फॉर्म प्रिंट होके नहीं आएगा, आप लोगों को एक ऑफलाइन फॉर्म दिया जाएगा कॉलेज में, उसे जो आपको अपना पूरा डिटेल्स भरते हुए फोटो सिग्नेचर करते हुए जो जमा करना रहेगा। कौन से सब्जेक्ट में आप प्रमोट हुए ये सारा डिटेल्स आपको जो है लिखना रहेगा। उसके बाद जो है आपका एडमिट कार्ड बन करके आएगा आपके कॉलेज में और फिर एग्जामिनेशन दीजिएगा, पेपर को क्लियर कीजिएगा। और इसका 2019 से 22 सेशन के जो भी छात्र ये बोल रहे हैं कि practical एग्जामिनेशन के ऊपर जो है थोड़ा जोर दीजिए, तो देखिए practical एग्जामिनेशन को लेकर के यूनिवर्सिटी जैसा कि बताई थी कि 6 सितंबर से जो है आप लोग का practical परीक्षा का तिथि घोषित किया जा सकता है, लेकिन अभी तक के कोई भी practical परीक्षा का तिथि घोषित तो नहीं किया गया है। लेकिन आगे आने वाले समय में जो है आप लोग का हो सकता है कि practical एग्जामिनेशन लिया जाए। शायद से जो है 20 सितंबर से जो आप लोग का practical का परीक्षा लिया जा सकता है। अभी यूनिवर्सिटी जो है Part-1 के result को सुधारने में लगी हुई है। 2020 से 23 सेशन का जो Part-1 का result है वो ठीक होने के बाद जो है कई practical एग्जामिनेशन का जो है कार्य शुरू कराया जाएगा आप लोगों के कॉलेज में। तो आप लोग को practical की कॉपी बना के रख लेनी चाहिए। आपने अब practical की कॉपी बनाई है कि नहीं बनाई है ये ज़रूर बताइएगा। और रही बात Part-2 का जो result है, तो Part-2 का result अगले महीने के आखिरी हफ्ते तक जारी हो सकता है, यानी कि दीपावली से पहले जो आपको हो सकता है कि आपका result देखने को मिले। कुछ लोगों की दिवाली और कुछ लोगों का दिवाला ज़रूर निकलेगा। तो ये चीज़ें हैं और आज की रिपोर्ट में बस इतना ही। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और भी कोई वैल्यूएबल कमेंट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा।